इस प्रथम दिन के मद्दान, प्रथम चरण के मद्दान से पार्टी के पास जो फीडबेक आया है, उससे बहुत इस्पष्ट है कि देश की जनता बहुत गंभीरता के साथ और बहुत दरता के साथ प्रधान मंत्री शी नरेंदर मोदी जी के पक्ष में एक जुट होती हुई नजर आ रही है। राहुल गांधी जी के तथा कथित करिंट की बिजली गुल नजर आ रही है। राहुल गांधी जी अभी भी अमेटी से नामांकन करने का साहस बटोर नहीं पाए। लोकसभाचउनाव कि मतधान का प्रथम चरण संपन हुआ हम इस प्रथम चरण में मतधान करने वाले देश के सभी प्रबुद और जागरूक automation का धन्यवाद देना चाहते हैं जिनों ने इस लोकतंत्र के पर्व में अपने मताधिकार का प्रियोग किया और आने वाले चरणों के लिए हम सभी मद्दाताओं से ये कहेंगे कि वो उसका अपने मतादिकार का प्रयोग करें आज के इस प्रथम दिन के मद्दान प्रथम चरण के मद्दान से पार्टी के पास जो फीडबेक आया है उससे बहुत इसपष्ट है कि देश की जनता बहुत गंभीरता के साथ और बहुत दरता के साथ प्रथान मंत्री शी नरेंदर मोदी जी के पक्ष में एक जुट होती हुई नजर आ रही है निश्शित रूप से प्रदान मंत्री स्री नरेंदर मोदी जी के प्रती जनता में समर्थन की एक लहर दिख रही है और दूसरी तरफ इंडिया गठबंदन और उनके स्वगोशित नेता क्योंकि कोई गोशित नेता तो है नहीं राहूल गांदी जी के तथा कथित करेंट की बिजली गुल नजर आ रही है नफरत की दुकान के कोई भी सामान प्रभावी होते नजर नहीं आ रहे है प्रथम चरण समाप्त होने तक एक बात और इस पश्ट हो गई कि पहले चरण का मद्दान हो गया परंत उसके बाद भी जैसा हमारे राष्टियत द्यक्ष आद्रणी अनड़ा जी ने कहा है राहूल गांदी जी अभी भी अमेटी से नामांकन करने का साहस बटोर नहीं पाए यानि अब चुनाव शुरू हुआ नहीं चुनाव का एक चरण हो गया और अभी तक वो साहस बटोर नहीं पाए है ये आगाज ये बताता है चुनाओ का कि अन्जाम क्या होने वाला है इसका अनुमान सहजी लगाया जा सकता है हम कह सकते हैं कि देश के भिन भिन अंचलों में आज जिन 102 सीटों पे मतदान हुआ है उसमें मतदान की जो मनुभाव दिखा है वो एक मजबूत निरणायक सरकार पुर्धान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के नेत्र तुमें देने के लिए बहुत दड़ता के साथ और गंभीरता के साथ उठता हुआ नजर आया है और हम आश्वस्त हैं कि इस प्रथम चरण में पिछली बार से कहीं अधिक सीटें हम जीत कर अपने विजय के अंतर को प्रभावी और निरणायक धंग से बढ़ाने में सफल होंगे और एक लंबी छलांग हम उन राज्यों में मारने जा रहे हैं जहां अभी तक हमें अपिक्षा करत रूप से उत्रा महत्पूर्ण नहीं माना जाता था झाल